Hi friends, my name is Doctor Bharat Arora. I work as a consultant pediatrician at Aastha Healthcare. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं factors affecting height of your kids. बच्चों की हाइट न्यूबॉर्न से लेकर प्यूबर्टी तक कितना होना चाहिए और उससे आगे कितना बढ़ना चाहिए, कितना हाइट आपका बच्चा अटेन कर सकता है, किन फैक्टर्स पे वो डिपेंड करता है, क्या क्या फैक्टर्स हमें करने चाहिए ताकि वो अपनी हाइट बढ़ा सकें। तो सबसे पहले जानने से पहले कि उनकी हाइट न्यूबॉर्न्स पे कितनी होनी चाहिए, we have to learn about what are the factors that are affecting the height of the baby. अगर फादर और मदर की हाइट छोटी है या लंबी है तो there is a genetic tendency कि आपका बेबी आप ही की हाइट के अकॉर्डिंगली ही उसी की हाइट अटेन कर पाएगा। Next factor is nutrition. आप अपने बच्चे को क्या और कैसा खाना दे रहे हैं, पौष्टिक आहार दे रहे हैं, न्यूट्रिशियस फूड दे रहे हैं कि नहीं, that is the most important factor after uh, genetics that will affect the height of your baby. The third part is physical activity. जो बच्चे sedentary lifestyle T V या मोबाइल के आगे बिताते हैं, and as compared to the kid who is playing in the ground and doing all the kind of physical activity in grounds, sedentary lifestyle वाले बच्चे की हाइट हमेशा कम ही रहेगी as compare to the one that is physically. अगर इन तीन चीज़ों को निकाल दें, आपके जीन्स, आपके न्यूट्रिशन और आपका फिजिकल एक्टिविटी, अगर ये kind of factors are positive in you कि आपकी जेनेटिक्स भी आपकी हाइट लंबी है, आप you are having good amount of nutritious food, and the third thing is that you are having a physically active child, उसके बाद भी आपके बच्चे की हाइट छोटी हो रही है, तो that there may be some endocrinal abnormalities, maybe dwarfism, maybe some kind of problems जो हमें इवेलुएट करने होते हैं। That is the time when you have to consult your pediatrician कि हाँ सर हाइट नहीं बढ़ रही है, मैम हाइट नहीं बढ़ रही है, तो how should we plan, how should we improve कि इसकी हाइट आगे जाके कम ना रहे और आगे जाके इसको प्रॉब्लम्स ना हो। एक और फैक्टर जो इम्पोर्टेंट आता है वो आता है कि स्मॉल फॉर जेस्टेशनल एज या प्री टर्म, टाइम से पहले हुए बेबीज़, उनकी हाइट या उनके वेट में अबनॉर्मेलिटीज़ रह जाती हैं। जो टाइम से पहले होते हैं उनके वेट गेन या उनकी हाइट गेन में टाइम लगता है। तो these are some kind of factors that will affect the height of your child. तो what is the actual height of your child? हम हाइट कैसे डिटरमिन करेंगे कि बच्चे की हाइट एक्चुअल कितनी होनी चाहिए? तो हम अगर एक स्टैंडर्ड मान के चलते हैं तो Indian Academy of Pediatrics has maintain a scale कि when there is the birth of a newborn the height हम हाइट नहीं लेते उस चीज़ को, we take it as a length, क्योंकि आपका बच्चा खड़ा नहीं हो सकता तो हम दो साल तक उसको लेंथ लिया जाता है। वो इन्फेंटोमीटर आता है कि बच्चे को जब लेटाते हैं तो हम इन्फेंटोमीटर से उसका लेंथ नोट डाउन करते हैं। तो the length of the baby at birth is fifty centimetres, जो कि एक साल तक जाके आपका सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर, उसके बाद सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर तक जाते जाते वो बच्चा हंड्रेड सेंटीमीटर्स तक आता है। That is eighty five centimetres, ninety five centimetres and hundred centimetres. मतलब चार साल में बच्चा सिर्फ पचास सेंटीमीटर ही गेन कर पाता है, एन एवरेज इंडियन चाइल्ड जो कि लेंथ गेन कर पाता है। उसके बाद बच्चा अमूमन six to seven centimetres per year he gain कर पाता है, जब तक कि प्यूबर्टल स्पर्ट ना हो जाए। प्यूबर्टी अमूमन लड़कियों में nine to ten years of age और लड़कों में around twelve to thirteen years of age पे आती है, जबकि हमारा जो ग्रोथ पैटर्न होता है, जो हाइट गेन की क्षमता होती है, वो डबल हो जाती है। Twelve to fourteen centimetre per year gain करने की क्षमता हमारे बच्चों में होती है। इस टाइम पे, प्यूबर्टी के टाइम पे हमें उनको high nutritious diet, high proteinaceous diet देना बहुत ज़रूरी होता है। कैल्शियम रिच डाइट देना बहुत ज़रूरी होती है ताकि हड्डियों में मजबूती आए, वो फिज़िकल एक्टिविटी उतना ही कर पाएँ ताकि वो हाइट गेन कर सकें। कई बार पेरेंट्स क्वेरी लेके आते हैं कि बच्चे की हाइट कम है सर, हमारे को हाइट इंक्रीज़ करनी है। हाइट इंक्रीज़ करने के लिए कोई टॉनिक दे दीजिए, वेट इंक्रीज़ करने के लिए कोई टॉनिक दे दीजिए। कि हाइट एंड वेट इंक्रीज़ करने के लिए कोई टॉनिक नहीं होता। It depends upon genetics, genetics of your parents. The genes determine the actual height of your baby. अगर आपका बच्चा आपको लग रहा है कि छोटा है तो we will definitely find out the cause कि उसका हाइट कम क्यों है। जब भी आप डॉक्टर को विजिट करते हैं कि आपके बेबी की हाइट के रिगार्डिंग, तो सबसे पहले वो डिटरमिन करेगा कि मीन पेरेंटल हाइट कितनी है। तो mean parental height find out करने के बाद ही वो बता पाएगा what the actual height of your baby will attain, कि वो छोटा रहेगा या हाइट में रहेगा, उसको क्या फैक्टर्स आप दे सकते हैं, क्या खाने में उसे न्यूट्रिशियस दे सकते हैं ताकि वो अपनी हाइट गेन कर ले, और कौन कौन सी ऐसी फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं कि वो करे और ताकि उसकी हाइट गेन हो जाए। बच्चे का पेट भरना ही सब कुछ नहीं होता कि वो कार्बोहाइड्रेट्स या फिर जंक फूड या फिर सारी चीज़ें अगर खा रहा है तो हाँ वो खाना खा रहा है। We have to give high nutritious diet rich in minerals ताकि उसकी बोन्स भी स्ट्रांग हों, ताकि उसकी हाइट जब इंक्रीज़ करे तो जब इंक्रीज़ हो रहा है तो उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़े, उसकी मसल स्ट्रेंथ और बोन स्ट्रेंथ भी बढ़े। तो these are those factors कि हम उसको जब भी प्यूबर्टल स्पर्ट हो तो हम उनको हाईली न्यूट्रिशियस डाइट दें, diet rich in protein like soybean. अगर आप वेजिटेरियन हैं तो सोयाबीन, पनीर, दाल, पल्सेस ये दे सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो फिश हो गया, चिकन हो गया, ये सब इंक्रीज अमाउंट्स में दे सकते हैं ताकि उसकी हाइट में जब स्पर्ट हो रहा है तो उसको उतना ही अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन मिले ताकि अगर स्पर्ट हो रहा है तो उसमें रुकावट ना पैदा हो न्यूट्रिशन की वजह से। तो हाइट के रिगार्डिंग अगर हमारे पेरेंट्स के कुछ डाउट रह गए होंगे तो शायद वो मैं सॉल्व कर पाया हूँ अपने इस वीडियो के माध्यम से। फिर भी अगर कुछ क्वेरीज रह गई हैं या आपको अगर कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो आप डिस्कस करना चाहते हैं अपने pediatrician से, तो please go forward and discuss those issues, या नीचे लिखे गए नंबर पे कांटेक्ट करके अपने इश्यूज़ को आप रेज़ कर सकते हैं। Thank you so much.